शोपिया में एक बार फिर आतंकियों ने जमू कश्मीर पुलिस को अपना निशाना बनाया दरसल आतंकियों ने शोपिया के इमाम साहब के पास एक एसोजी कैम्प पर अचानक हमला कर दिया इस हमले में एक पुलिस कर्मी घायल हो गया फायरिंग के दोरान गोली लगने से पुलिस कर्मी की स्थिती नाजुक हो गई जिसके बाद उसे हॉस्पिटल में भरती कराया गया जहां पुलिस कर्मी की हालत गंभीर बनी हुई आपको बता देए पूरा मामला शोपिया के इमाम साहब के पास हुआ झाल